हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे benefits under higher pension scheme के अंतर्गत। दोस्तों, PF department ने एक नई स्कीम अभी जो जारी की है कुछ एक लिमिटेड टाइम पीरियड तक, जिसमें higher pension आपको मिल सकती है। कौन-कौन इसके एलिजिबल है और कितनी पेंशन का बेनिफिट आपको मिलेगा, आइए थोड़ा सा एक केस स्टडी के से सीखते हैं। तो जो पेंशन का जो फार्मूला है, जो सबसे पहले ये देखते हैं कि पेंशन का जो फार्मूला बड़ा सीधा सा है, last five year average contribution divide by में seventy multiply by number of year of services. तो एक हम केस लेते हैं जिसमें किसी एम्प्लॉय की जो एवरेज जो वेज है वो पचास हज़ार रुपये है। पचास हज़ार रुपये PF में मतलब लगभग बेसिक डीए वीडीए रहते हैं ये, तो पचास हज़ार वेज है और उनकी जो सर्विस हो चुकी है वो लगभग अट्ठाईस साल की सर्विस हो चुकी है। तो पेंशन फार्मूला के हिसाब से जो उनकी जो एग्जिस्टिंग जो, जो पेंशन बनेगी वो कितनी बनेगी एक बार देखते हैं। तो एज इज जो कंडीशन है, मतलब जब अभी जो कंडीशन है उसके हिसाब से उनकी मंथली पेंशनेबल सैलरी जो मानी गई है फार्मूले के इस पार्ट के हिसाब से वो पंद्रह हज़ार रुपये। मतलब ये है कि पंद्रह हज़ार रुपये पे कैप लगा रखी है PF department ने या एम्प्लॉयर एम्प्लॉय खुद दोनों के कंसेंट से कैप लगी हुई है कि पंद्रह हज़ार रुपये या इससे नीचे ही पेंशन का कंट्रीब्यूशन लिया जाएगा, जो कि आठ दशमलव तीन तीन प्रतिशत होएगा। तो पंद्रह हज़ार रुपये तक अभी कंट्रीब्यूशन जा रहा है, जो महीने में पंद्रह हज़ार रुपये का आठ दशमलव तीन तीन परसेंट होता है, लगभग साढ़े बारह सौ रुपये जो कंट्रीब्यूशन जा रहा है। उसके हिसाब से आपकी पेंशन कितनी बनेगी, तो मान के चलते हैं कि एवरेज पंद्रह हज़ार रुपये आपकी पाँच साल की है, पिछले पाँच साल में भी पंद्रह पंद्रह हज़ार रुपये है। तो पंद्रह हज़ार रुपये डिवाइड बाय में सत्तर गुणा में number of year of service, यहाँ पे हमने बात करी थी ट्वेंटी एट ईयर्स, मतलब अट्ठाईस साल की। तो एक प्रिविलेज है, एक बोनस का फार्मूला है जिसमें यदि सर्विस आपकी बीस साल से ऊपर चली जाए तो दो साल ग्रेस पीरियड सरकार एज ए बोनस देती है। तो अट्ठाईस जमा दो यहाँ पे तीस हो जाएगा। तो फार्मूला को सिंप्लीफाई कैसे करेंगे, पंद्रह हज़ार डिवाइड बाई सत्तर गुणा में तीस, तो इसको कर लेते हैं सिंप्लीफाई, और ये जब हम पूरा सिंप्लीफाई कर लेंगे इसको और मल्टीप्लाई बाय में ये हो जाएगा तीस, तो लगभग आ जाएगा ये छः हज़ार चार सौ अट्ठाईस रुपये और पचास पैसे। ये आपकी पेंशन बनेगी मंथली एज इज कंडीशन में। तो बहुत ही कम है, तीस साल की सर्विस यदि कोई करता है और उसको छः हज़ार चार सौ, छः हज़ार, साढ़े छः हज़ार रुपये सैलरी एज पेंशन मिलती है तो वो मेरे ख्याल से बहुत ही कम होगी। तो अब जो नई स्कीम है उसमें क्या फ़ायदा है, तो नई स्कीम में आपकी जो जो कंट्रीब्यूशन है, जो मैं बता रहा था कि आपकी एवरेज जो बेसिक सैलरी है वो पचास हज़ार रुपये है, मतलब आपका पेन जो PF का जो कंट्रीब्यूशन है वो पचास हज़ार रुपये के ऊपर जा रहा है। तो जितना कंट्रीब्यूशन PF के ऊपर जा रहा है उतना ही पेंशन के लिए भी कंसिडर करेंगे। तो पेंशन के लिए जो पहले आठ दशमलव तीन तीन परसेंट था, अब वो थोड़ा बढ़ा दिया, हालांकि नौ दशमलव चार नौ परसेंट हो गया है, लेकिन कोई बहुत ज़्यादा नहीं है। तो हम दूसरे केस में मान के चलते हैं कि जैसे पहले उनकी जो PF कंट्रीब्यूशन पचास हज़ार पे जा रहा था, लेकिन जो पेंशन कंट्रीब्यूशन था वो पंद्रह हज़ार पे जा रहा था, तो उनकी जो पेंशन बनी वो छः हज़ार चार सौ बनी। इस केस में जो नया वाला केस है ऑप्ट करने का, उसमें उनकी जो पेंशनेबल सैलरी रहेगी वो पचास हज़ार रुपये ही रहेगी। तो पचास हज़ार रुपये पेंशनेबल सैलरी मल्टीप्लाई बाय में वही अट्ठाईस जमा दो जो हमने पहले बात करी थी, इसमें कोई चेंज नहीं आएगा, और नीचे जो सत्तर है इसमें भी कोई चेंज नहीं आएगा। तो जब इसको सिंप्लीफाई करते हैं तो ये बड़ा आसानी से सिंप्लीफाई हो जाएगा, और सात एकम सात, सातों सातों उनचास, और इसको हम फर्दर हम कर लेंगे ये सिंप्लीफाई, तो लगभग ये हो जाएगा। सिंप्लीफाई इसको करेंगे हम इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस रुपये और पचास पैसे। तो नया जो केस है इसमें आपकी पेंशन बन जाएगी इक्कीस हज़ार चार सौ अट्ठाईस, मतलब साढ़े इक्कीस हज़ार लगभग, और पहला जो केस था उसमें साढ़े छः हज़ार, लगभग लगभग तीन गुना पैसे का फ़र्क है। हाँ, इसमें आपको एक थोड़ा सा नुकसान ये भी होगा, आपका जो कंट्रीब्यूशन है जो पहले लगभग साढ़े बारह सौ रुपये जाएगा उसमें थोड़ी वृद्धि हो जाएगी, लेकिन आपका जो जो हमने जो कैलकुलेशन की है, जो इतना भी आपका रिकवरी पीरियड रहेगा, जितना पैसा आप कंट्रीब्यूट करेंगे पेंशन में, लगभग दो से ढाई साल में सारा पैसा एज ए पेंशन के रूप में आपका वापस मिल जाएगा। तो आपको पूरा पूरा बेनिफिट है इस स्कीम में। और कौन कौन इस ज़्यादा वीडियो मतलब ज़्यादा जानकारी जैसे आपको चाहिए कि कौन इसके एलिजिबल है, कैसे आप इसको ऑप्ट कर सकते हैं, तो इसकी वीडियो हमने पहले बना रखी है। और कैसे आप अप्लाई कर सकते हैं, तो बड़ा ही सिंपल तरीका है, online आप जाके आवेदन दे सकते हैं। 26 जून तक का आपके पास टाइम है, 26 जून 2023 तक का टाइम है। और वीडियो के लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिए हैं। फिर भी यदि आपको कोई जानकारी चाहिए तो आप हमें कमेंट बॉक्स में जाके लिख सकते हैं। आपको हमारी वीडियो कैसे लगी कमेंट बॉक्स में जाके ज़रूर बताएं। Thank you very much.